और भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए वर्चुअल एकेडमी को और लेटेस्ट अपडेट एंड नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेसन में हम is null and is not null का यूज़ देखेंगे और देखेंगे डेटाबेस में आप is null and is not null की मदद से आप क्या क्या काम कर सकते हैं। प्रीवियस लेसन में हमने एक डेटा जो है, एक जो रो, एक मेरे पास जो डेटा था वो मैंने क्या किया था, डिलीट किया था और डिलीट करने की वजह से उसमें एक Null जो है तो मेरे पास सामने डिस्प्ले हो रहा था। तो आज के लेसन में देखते हैं अगर कोई भी डेटा जिसमें आपने कोई वैल्यू पुट नहीं की या फिर कोई वैल्यू डिलीट हो चुकी है तो आप उसको सामने कैसे डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो बेसिकली देखते हैं आज हम is null और is not null का बेसिक फंक्शन क्या और कहाँ पे यूज हो सकते हैं। तो इसके लिए मैं पी एच पी एडमिन में आता हूँ। पी एच पी एडमिन में आके मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि मैंने यहाँ पे एस क्यू एल में जाके एक न्यू एक टेबल में क्रिएट करता हूँ। एस क्यू एल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक न्यू टेबल क्रिएट करता हूँ। टेबल क्रिएट करने के लिए मेरे पास जो सिंटैक्स है वो क्रिएट के नाम से होता है, क्रिएट टेबल, क्रिएट टेबल, और यहाँ पे टेबल का जो नाम मैं देता हूँ वो देता हूँ प्रोजेक्ट के नाम से। प्रोजेक्ट के नाम से मैंने टेबल का नेम दे दिया और यहाँ से इसको मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं इसको दूंगा आईडी। आईडी जो होगी मेरे पास वो क्या होगी, इंटीजर होगी, और ये बेसिकली ऑटो इंक्रीमेंट मीन के ये ऑटो जनरेट होगी। आईडी जो होगी मेरे पास ऑटो जनरेट, एक के बाद एक जो है वो ऑटोमेटिकली जनरेट होगी, हम आईडी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको पता है ये किस तरह काम करती है। उसके बाद मैं यहाँ पे देता हूँ टाइटल। टाइटल जो होगा मेरे पास क्या होगा, वारचर। वारचर होगा, मीन वेरिएबल कैरेक्टर मेरे पास होगा, और एंड बेसिकली इंटीजर होता है। और इसको मैं यहाँ पे इसकी लेंथ दे देता हूँ, तो वो लेंथ में दूंगा इसको तकरीबन थर्टी कैरेक्टर जो हमारे पास यहाँ पे स्टोर करे, कॉमा। फिर मेरे पास यहाँ पे आ जाता है और ये ऑटो इंक्रीमेंट करेगा आईडी। टाइटल जो मैंने यहाँ पे दे दिया, और उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, टाइटल के बाद मैं यहाँ पे देता हूँ इसको वारचर हो जाएगा। उसके बाद बिगिन डेट में यहाँ पे एक और मैं देता हूँ बिगिन डेट के, बिगिन डेट मेरे पास आ जाएगा, अंडरस्कोर डेट डाल देता हूँ, और ये क्या करेगा, इसका डेटा जो होगा मेरे पास डेट में सेलेक्ट कर लेता हूँ, और ये क्या होगा मेरे पास not null. अब not null का फंक्शन क्या होता है? Not null का फंक्शन ये होता है कि जब भी कोई भी जो है आप जब इसमें अपना डेटा जो है तो अगर फिल नहीं करेंगे तो यहाँ पे एरर देगा। इसमें डेटा फिल करना बहुत ही ज़रूरी हो जाएगा। जैसे अक्सर आपने किसी वेबसाइट में या कहीं पे भी देखा होगा कि वहाँ पे कुछ चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं जो कि आपने ज़रूर उसमें पुट करनी होती है। जैसे कि आप कहीं पे आप अपना ईमेल क्रिएट कर रहे हैं तो उसके लिए ऐसा होता है कि बाज़ जहाँ पे आप वहाँ पे अपना जहाँ पे आप अपनी डिटेल लिखते हैं तो वहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिस तरह आपने पासवर्ड देना ज़रूरी होता है, ईमेल एड्रेस देना बहुत ही ज़रूरी होता है, मोबाइल नंबर देना। तो जो चीज़ें वहाँ पे रिक्वायरमेंट होती हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, अगर आप वो नहीं देंगे तो आपका ईमेल क्रिएट नहीं होगा। तो इसी तरह यहाँ पे भी क्या है कि मैंने यहाँ पे not null दे दिया है।
तो इसका फंक्शन ये होगा कि अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पे अपना डेटा नहीं देगा या यहाँ पे अगर वो अपनी जो है तो इस फील्ड को फिल नहीं करेगा तो यहाँ पे ये क्या करेगा, इसको एरर दे देगा। तो not null मैंने दे दी यहाँ पे। ओके, अब मैं यहाँ पे जो है तो बिगिन के बाद मैं कंप्लीट डेट करता हूँ। फॉर एग्जांपल स्टूडेंट ने कोर्स स्टार्ट किया तो स्टार्ट डेट आ जाती है और फिर जब कंप्लीट करते हैं तो कंप्लीट डेट आ जाएगी। कंप्लीट अंडरस्कोर डेट डाल देता हूँ और ये भी जो है तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, उसको भी डेट डाल देता हूँ, डेट कर देता हूँ। और फिर मैं यहाँ पे जो है तो करता हूँ प्राइमरी की, प्राइमरी किसको देता हूँ और प्राइमरी की किसकी दूंगा, I D. Main I D हमेशा यूनिक होनी चाहिए। और यहाँ से अब मैं एंटर करके इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ और सेमी कॉलन डाल दिया मैंने। अब मेरे पास यहाँ पे क्रिएट हो गया टेबल जिसमें मैंने एक आईडी लिया है, उसको मैंने इंटीजर वैल्यू दी और वो इंटीजर जो होगा वो ऑटो इंक्रीमेंट मीन ऑटोमेटिकली अपनी वैल्यू को जनरेट करता रहेगा। फिर टाइटल दे दिया, title basically varchar mean variable character होगा और उसकी जो लेंथ दे दी मैंने थर्टी दे दी। बिगिन डेट मैंने दे दी यहाँ पे, वो होगी हमारे पास डेट होगी और उसको जो है तो मैंने not null कर दिया, मीन के उसमें डेट फिल करना ज़रूरी है। Not null mean कि उसको Null नहीं छोड़ना बिल्कुल भी, उसमें कोई ना कोई वैल्यू अपने इंसर्ट ज़रूर करनी है। फिर कंप्लीट डेट मैंने दे दी और यहाँ पे प्राइमरी की जिसको मैंने आईडी दी है। प्राइमरी की क्या होती है कि हमेशा यूनिक होती है कि जो प्राइमरी की होगी, जो आईडी होगी वो हमेशा यूनिक रहेगी। आपने बिल्कुल उस उससे आपने एक नाम से दो कीज नहीं देनी, वो हमेशा क्या होगी, यूनिक होगी आईडी। और इसे मैंने क्लोज कर दिया, यहाँ से गो पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे क्या एरर दे रहा है, देखते हैं क्या दे रहा है। आप यहाँ से इसको कंप्लीट डिटेल से आप यहाँ से पढ़ लिया करें, यहाँ पे आपको पता चल जाता है कि क्या एरर इसने दी है। तो इसने क्या दिया है, हाँ आप देखें इसने कह रहा है कि कोई भी आपने डेटाबेस सेलेक्ट नहीं किया जिसमें आप ये डेटाबेस क्रिएट कर रहे हैं, तो उसको डेटाबेस सेलेक्ट करना है। कंट्रोल से कॉपी कर लेता हूँ इसको। तो मैंने कहाँ पे सिलेक्ट करना था, यूज़र में मैंने बनाना है। यूज़र को सिलेक्ट करके यहाँ पे एसक्यूएल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे उसे कंट्रोल पे पेस्ट करके गो करूँगा। ओके, तो अब यहाँ पे बन चुके हैं प्रोजेक्ट के नाम से देखें डेटाबेस बन चुके हैं। तो जो एरर होता है वो आप पढ़ लिया करें, उसमें आपको पता चल जाता है क्या क्या चीज़ यहाँ पे क्या चीज़ रहती है। अब देखिए मेरे पास आईडी, टाइटल, बिगिन डेट और कंप्लीट डेट के नाम से मेरे पास यहाँ पे कंप्लीट एक जो टेबल बन चुका है। अब इसमें वैल्यू मैंने इंसर्ट करनी है तो मैं यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करता हूँ। अब वैल्यू जो इंसर्ट करनी है उसमें मेरे पास सबसे पहले आ गया टाइटल, आईडी। आईडी जो होगी वो हम उसमें कोई भी नहीं देंगे क्योंकि ये ऑटो इंक्रीमेंट होगी, ये खुद ही जनरेट कर लेगा। टाइटल में देता हूँ, अब टाइटल में देता हूँ, यहाँ पे मैंने प्रोजेक्ट लेना है तो प्रोजेक्ट में फॉर एग्जाम्पल करता हूँ MySQL के प्रोजेक्ट है मेरे पास। अब उसमें बिगिन डेट, क्योंकि मैंने अब यहाँ पे इसको डेट सेलेक्ट किया है, इसकी जो टाइप है वो मैंने डेट सेलेक्ट किया, तो मेरे पास यहाँ पे देखें तो मेरे पास यहाँ पे ऑटो जो है कैलेंडर आ गया। मैं यहाँ पे अब इसको डेट देता हूँ फॉर एग्जाम्पल कि मैंने डेट दे दी और इसको एंड डेट जो है ब्लैंक छोड़ देता हूँ कि इसकी एंड डेट मुझे नहीं पता कि ये कोर्स कब कंप्लीट करेगा। फिर मैं एक और काम करता हूँ कि मैं यहाँ पे टाइटल फिर देता हूँ पी एच पी का, पी एच पी है मेरे पास कोर्स, पी एच पी कर लेता हूँ और पी एच पी को मैं यहाँ से स्टार्ट डेट दे देता हूँ टेन और इसकी भी मुझे एंड डेट का फिलहाल नहीं पता। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टू रोज और कर लेता हूँ, उनमें मैं यहाँ पे दे देता हूँ जी my S Q L P H P और मैं यहाँ पे देता हूँ वर्डप्रेस।
वर्डप्रेस देता हूँ और वर्डप्रेस को मैं यहाँ पे डेट दे देता हूँ ये, और मैं इसकी कंप्लीट डेट भी मुझे फॉर एग्जांपल पता है, मैं कंप्लीट डेट भी इसको दे देता हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पे इसको करता हूँ जी, एक और देता हूँ, मैं यहाँ पे इसको देता हूँ फॉर एग्जांपल जे क्यूरी या जावास्क्रिप्ट, जावा में कर लेता हूँ। और इसको भी मैंने यहाँ से स्टार्ट डेट डेट भी मुझे पता है फॉर एग्जांपल, और इसके अलावा मेरे पास यहाँ पे एक और डेट देता हूँ, एंड डेट भी मुझे पता है। ओके, अब यहाँ से मैं इसे गो करता हूँ तो ये मेरे पास यहाँ पे बन चुका है। और यहाँ पे देखते हैं प्रोजेक्ट में, तो प्रोजेक्ट में दो फील्ड जो मेरे पास वो बिल्कुल एम्प्टी है, मीन उसमें कंप्लीट डेट जो है वहाँ पे नहीं है, और दो में मेरे पास कंप्लीट डिटेल है। अब बेसिकली इस तरह ये तो मेरे पास सिंपल मैंने सिर्फ चार फील्ड यहाँ पे इंसर्ट किए, इस तरह लाखों के हिसाब से डेटा आपके पास होता है, लाखों के हिसाब से स्टूडेंट होते हैं, डेटा आपके पास इंसर्ट होता है। तो आप चाहते हैं कि आपने जो डेट दी हुई है या फिर उसमें कौन कौन से लोग not null हैं या Null हैं, तो उनका पता, तो इतने ज़्यादा डेटा जो होता है बस वहाँ पे इतनी ज़्यादा डिटेल्स में आपको जो है तो नहीं पता चलता है कि कौन कौन से स्टूडेंट ने अपनी ये फील्ड कोई जो है तो वो छोड़ी है, किसी ने यहाँ पे इंसर्ट की है या नहीं किया। तो वो चीज़ पता करने के लिए आपने यहाँ पे सिंटैक्स लिखना होता है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं अब यहाँ पे एसक्यूएल में जाता हूँ और जाके मैं सबसे पहले जो सिंटैक्स लिखूंगा वो मैं is null, या फिर मैं यहाँ पे देखता हूँ कि सिंटैक्स में लिखता हूँ is null के नाम से। उसके लिए मैंने सर्च करना है, फॉर एग्जांपल ऐसी फील्ड सर्च करनी है जिनमें हमारे पास जो है तो डेटा जो है या जिसमें जो है तो मेरे पास जो कंप्लीट फील्ड है जिसमें किसी किस्म का कोई Null डेटा नहीं है, उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। तो मैं देखना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट कहाँ से, अब मैंने स्टार किस लिए यूज़ किया, मैंने पहले ही बताया था, ये कंप्लीट आपके जितना भी डेटाबेस में वहाँ पे रिकॉर्ड है वो सारा का सारा सामने शो करवा दे फ्रॉम प्रोजेक्ट्स। और क्या करना है जी, मैंने where complete date is is null है, जहाँ पे कंप्लीट डेट जो है वो is null है, वो हमें क्या कर दे यहाँ पे शो करवा दे कि मीन जहाँ पे कोई डेट किसी ने जो डिटेल नहीं लिखी या जो एम्प्टी है मेरे पास यहाँ पे कॉलम्स, उनके बारे में बता दे। तो मैंने यहाँ पे ये सिंटैक्स लिखा और इसको मैं यहाँ से गो करता हूँ। ओके, तो मेरे पास देखें तो यहाँ पे कौन कौन सी Null है उसने बता दिया। एक तो जो है तुम्हारे पास फर्स्ट में MySQL जो है उसकी कंप्लीट डेट नहीं दी हुई और टाइटल जो है उसकी हमारे पास कंप्लीट डेट नहीं दी हुई। तो ये दोनों इसने क्या कर दिया, बता दिए। अब इसी तरह मैं चाहता हूँ कि मुझे ये इस तरह करे कि ये कंप्लीट जो है तो मुझे बता दे कि जो फील्ड कंप्लीट है, जो Null नहीं है, जो कंप्लीट फील्ड है मेरे पास, तो उनके बारे में बता दे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एसक्यूएल में जाता हूँ और यहाँ पे यही सिंटैक्स, बिल्कुल सेम यही सिंटैक्स है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिलेक्ट सिलेक्ट करें from projects where complete date is not is not null, mean के जहाँ पे कंप्लीट डेट not mean के जहाँ पे स्टूडेंट ने अपनी फील्ड दी हुई है या फिर जहाँ से जहाँ पे एम्प्टी नहीं है, कोई भी चीज़ एम्प्टी नहीं है, कंप्लीट फिल की हुई है जो फील्ड्स वो मुझे बता दें। तो जिसमें किसी किस्म का कोई भी कॉलम जो है तो उसमें से कोई भी डेटा मिस नहीं है, सारा का सारा कंप्लीट है, वो मुझे बता दे। तो मैं यहाँ पे इसको मैं गो करूँगा। देखिए आप मुझे इसने बता दें कि ये जो दो मेरे पास थ्री और फोर जो है जावा और वर्डप्रेस ये इसने कंप्लीट बताया, इसमें कंप्लीट डेटा जो फिल किया हुआ है, बाकी दो जो है उनमें नहीं हुआ। जैसे कि इन दोनों में नहीं है तो उसने बता दिया उसने। उसके लिए जो मैंने सिंटैक्स यूज़ किया वो is null का यूज़ किया, और जो Null है उनके बारे में बता दिया, और जो Null नहीं है जिनमें किसी किस्म के फील्ड जो है तो वो Null नहीं है, सारी सारी कंप्लीट किया उन दोनों को बता दिया। तो लास्ट दो जो है वो मेरे पास कंप्लीट फील्ड में एंटर है, और जो फर्स्ट दो है मेरे पास उनमें यहाँ पे जो है तो एक जो कंप्लीट डेट है वो Null है। तो आपको समझ आया कि होगा बेसिकली Null और not Null का क्या फंक्शन और कहाँ पे यूज़ होता है। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ तक समझ आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में हम कुछ और चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।